सर कौन सा car perfume या car air freshener खरीदना पसंद करेंगे? Godrej Aer, Ambi Pur, my Shaldan, Musk या Mic Man? इतने सारे कंफ्यूजिंग ऑप्शंस अवेलेबल हैं ऑनलाइन जो कंफ्यूज कर देते हैं कि कौन सा car perfume हमें अपने लिए खरीदना चाहिए। तो इस वीडियो में मैं इन सभी पॉपुलर car perfume या AIR FRESHNER का जो है कंपैरिजन करने वाला हूं और आपको बताऊंगा कि कौन सा car perfume आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन हो सकता है जिसको आप कंसीडर कर सकते हैं।
तो गाइज यहाँ पर मेरे पास लगभग 10 AIR FRESHNER या car perfume मौजूद हैं, जिनको मैं बारी-बारी से टेस्ट करके आपको बताऊंगा कि किस में क्या कमी है, किस में क्या अच्छाइयाँ हैं और कौन सा car perfume किस टाइप के यूजर के लिए एक बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं इस कंपैरिजन को। तो गाइस सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एक स्प्रे टाइप के AIR FRESHNER या car perfume की। इस तरीके का एक स्प्रे वाला AIR FRESHNER या car perfume उन लोगों के लिए एक बेटर ऑप्शन हो सकता है जो अपनी कार को बहुत रेयरली ड्राइव करते हैं, यानी कि महीने में 2 या 3 बार ही उनकी कार ड्राइव होती है और बाकी टाइम वो खड़ी रहती है। तो इससे होगा ये कि जब आप कार ड्राइव करते हैं, जब यूज़ करते हैं, तो केवल उसी समय आप इस स्प्रे का यूज़ कर सकते हैं और ये काफ़ी सस्ता भी आता है, तो आपका जो पैसा है वो ज़्यादा सेव हो सकता है इससे और आपका जो परफ्यूम है वो ज़्यादा दिन तक लास्ट करेगा। इन स्प्रे वाले एयर फ्रेशनर्स की जो कमी है वो ये है कि ये बहुत कम देर तक लास्ट करते हैं। मतलब कि अगर आप एक बार स्प्रे करते हैं तो 20 से 30 मिनट ही इसकी जो फ्रेगरेंस है वो लास्ट करती है और उसके बाद आपको दोबारा इसको स्प्रे करके जो फ्रेगरेंस है वो क्रिएट करनी पड़ती है। तो चलिए हम बढ़ते हैं नेक्स्ट परफ्यूम की तरफ। तो गाइस जो सेकंड टाइप का car perfume या AIR FRESHNER है वो है एक पोटली वाला AIR FRESHNER. लगभग सभी पोटली वाले AIR FRESHNER सेम ही तरीके से काम फंक्शन करते हैं। इस टाइप के एयर फ्रेशनर्स में एक इस तरीके का पाउच होता है जिसमें कुछ टैबलेट्स निकलते हैं। ये टैबलेट्स एक एब्जॉर्बेंट मटेरियल के बने होते हैं और इस मटेरियल में ही जो परफ्यूम या सेंट है वो डाल दिया जाता है और जो कि धीरे-धीरे आपकी कार में रिलीज होता रहता है और जो फ्रेग्रेंस है वो क्रिएट होती रहती है। अगर मैं इस AIR FRESHNER के पॉजिटिव पॉइंट्स की बात करूँ तो ये AIR FRESHNER काफ़ी सस्ता आता है, दो सौ रुपये में 2 ब्लॉक्स इसमें निकले हैं। इस तरीके के AIR FRESHNER काफ़ी ईजी टू यूज़ होते हैं। आपको सिंपली टैबलेट्स को निकाल कर इसके जो पोटली है उसमें डालना होता है और ये काम करना शुरू कर देता है। इस वीडियो में मेरे पास जो ये AIR FRESHNER है इसकी जो फ्रेग्रेंस है वो बहुत ही ज़्यादा औसम है। मैंने कई सारे AIR FRESHNER ट्राई किए हैं, उनमें से सबसे अच्छी जो स्मेल है वो इसी की है। वहीं पर अगर नेगेटिव पॉइंट्स की बात करूं तो इस तरीके के जो AIR FRESHNER होते हैं उनकी लॉन्जिटिविटी काफ़ी कम होती है, क्योंकि ये जो टैबलेट वाला मैकेनिज्म है इसमें कोई भी कंट्रोल करने का फंक्शन नहीं है और आपकी जो फ्रेग्रेंस है वो इससे कंटिन्यूसली रिलीज होती रहती है और ये जल्दी कंज्यूम हो जाता है। इसलिए ये जो एक टैबलेट है वो लगभग 15 से 20 दिन तक लास्ट करता है। साथ ही साथ इस AIR FRESHNER की जो फ्रेग्रेंस है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है, बहुत प्लीजिंग है लेकिन बहुत स्ट्रॉन्ग नहीं है। तो अगर आप चाहें तो इस AIR FRESHNER की अच्छी फ्रेग्रेंस के बेस पर इसे एक बार ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। तो गाइस इसके बाद जो अगला AIR FRESHNER या car perfume हमारे पास है वो है इंडियन मार्केट में बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर Ambi Pur.
मैं इसको जल्दी से अनबॉक्स कर लेता हूं और बताता हूं आपको कि क्या ये अपनी जो पॉपुलैरिटी है उस पर खरा उतरता है या नहीं। तो गाइज जो हमारा Ambi Pur है वो एक इस तरीके के एसी वेंट मैकेनिज्म के साथ आता है। नीचे की तरफ इसमें एक PERFUME की बॉटल है जिसको हम यहाँ पर से निकाल कर ओपन करके देख लेते हैं। तो गाइज यहाँ पर मैं इसको अनबॉक्स करने के बाद आपको बता सकता हूँ कि जो इसकी स्मेल है वो काफ़ी बढ़िया है। इसको ओपन करने के बाद ही तुरंत ही इसकी जो स्मेल है वो रिलीज़ होने लगी है। और मैं एक और बार इसको स्मेल करके देखता हूँ कि जो फ्रेगरेंस है वो किस फ्लेवर की है। तो जो इसकी फ्रेगरेंस है वो स्वीट सिट्रस फ्लेवर में है और जैसा कि इसके बॉक्स पैक पर भी मेंशन है कि जो ये फ्लेवर मेरे पास यहाँ पर है वो स्वीट सिट्रस फ्रेगरेंस में है। तो अब बात कर लेते हैं इस Ambi Pur car perfume के पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट्स की। तो सबसे पहले बात करते हैं पॉजिटिव पॉइंट्स की। तो जो गाइस जो इसकी फ्रेगरेंस है वो काफ़ी अच्छी है। अगर आप सिट्रस स्मेल पसंद करते हैं तो जो इसकी फ्रेगरेंस है वो काफ़ी अच्छी लगी है। मुझे पर्सनली सिट्रस स्मेल कुछ खास पसंद नहीं है, लेकिन इसकी जो स्मेल है वो सिट्रस स्मेल से थोड़ी डिफरेंट है। और जो इसका फ्लेवर का नाम है स्वीट सिट्रस, वो इसकी जो फ्रेगरेंस है वो उसको बिल्कुल जस्टिफाई करती है। सिट्रस में थोड़ा सा हल्का सा जो स्वीटनेस का इफेक्ट है इसका वो भी आपको इसमें महसूस होता है स्मेल करने पर। इस PERFUME में हमें एक स्लाइडर कंट्रोल भी मिलता है जिससे आप इसकी फ्रेगरेंस को कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। एक स्लाइडर कंट्रोल मिलना बहुत अच्छी बात है, इससे इसकी लॉन्जेविटी भी बढ़ जाती है। लॉन्जेविटी की बात करूँ तो ये जो car perfume है वो लगभग 45 डेज से 60 डेज तक लास्ट करता है डिपेंडिंग ऑन योर यूजेस, जो कि इसके प्राइस के हिसाब से काफी बढ़िया है। और आप इसकी लॉन्जेविटी को और भी इंक्रीज कर सकते हैं अगर आप इसके PERFUME के साथ आए हुए कैप को जो है संभाल कर रखते हैं और आप जब अपनी कार यूज नहीं कर रहे हैं तो आप सिंपली इसकी PERFUME की बॉटल को इसके कैप के साथ क्लोज कर सकते हैं और आप इसकी लॉन्जेटिविटी को और भी ज़्यादा इंक्रीज कर सकते हैं। एक और प्लस पॉइंट ये भी है कि इसका जो रिफिल है इसको आप अलग से भी खरीद सकते हैं। आपको दोबारा पूरा PERFUME का जो सेट है वो खरीदने की जरूरत नहीं है, आप खाली रिफिल को भी परचेज कर सकते हैं। इसके लुक्स की अगर मैं बात करूं तो ये पर्सनल चॉइस पर डिपेंड करता है। मैं इसको पॉजिटिव पॉइंट्स में आपको बता रहा हूं क्योंकि इसके जो लुक्स हैं वो ठीक ठाक से हैं, ना ज़्यादा बुरे हैं ना ज़्यादा अच्छे, क्योंकि मैंने कई सारे PERFUME ऐसे देखे हैं जिनकी फ्रेगरेंस काफ़ी अच्छी होती है लेकिन वो काफ़ी भद्दे लगते हैं और आप उनको कार में शो करना पसंद नहीं करेंगे। इस PERFUME के नेगेटिव पॉइंट्स की बात करूं तो ज़्यादा कुछ नेगेटिव पॉइंट्स मुझे इसमें नहीं फील हुए हैं। हाँ, ये है कि इसका जो होल्डर है वो काफ़ी फ्रजाइल मटेरियल का बना है जो कि टूट सकता है। लिक्विड टाइप का AIR FRESHNER होने के कारण इसका जो PERFUME है वो गर्मियों में ज़्यादा जल्दी कंज्यूम होने के चांसेस रहते हैं। तो मुझे ये Ambi Pur car perfume काफ़ी प्रैक्टिकल और वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट लगा और अगर आप सिट्रस स्मेल पसंद करते हैं तो ज़रूर से आप इस AIR FRESHNER को कंसीडर कर सकते हैं। तो इसके बाद जो अगला AIR FRESHNER हमारे पास है वो है Godrej Aer Twist। ये भी Ambi Pur की तरह काफ़ी पॉपुलर है। तो जल्दी से हम इसको अनबॉक्स कर लेते हैं और देखते हैं कि क्या ये भी Ambi Pur की तरह उतना प्रैक्टिकल और वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है या नहीं। तो PERFUME को अनबॉक्स करने के बाद एक क्यूट सा प्लास्टिक कंटेनर आपको देखने को मिलता है जिसके नीचे की तरफ एक डबल साइडेड टेप लगा हुआ है जिसका यूज कर सकते हैं आप इसको अपने डैशबोर्ड पर प्लेस करने के लिए।
ऊपर की तरफ अगर लिड में हटाता हूं तो आप देख सकते हैं इसमें एक जेल बेस्ड PERFUME यूज किया गया है। यहाँ पर जो मेरे पास ये जेल है इसका नाम है लश ग्रीन। तो अब हम बात कर लेते हैं इसके पॉजिटिव पॉइंट्स की। तो जो पहला पॉजिटिव पॉइंट है वो किसी भी PERFUME के लिए सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट भी होता है, जो कि है इसकी फ्रेग्रेंस। तो गाइज इसकी जो फ्रेग्रेंस है वो काफ़ी अच्छी लगी मुझे। इसकी जो फ्रेग्रेंस है वो एक्वा और सिट्रस से थोड़ी सी डिफरेंट है और काफ़ी फ्रेश है। अगर मैं कंपेयर करूँ इसको Ambi Pur से तो इसकी जो फ्रेग्रेंस है मुझे Ambi Pur से ज़्यादा बेटर लगी। दूसरा पॉजिटिव पॉइंट है इसकी लॉन्जेविटी। नॉर्मल कंडीशंस में ये बड़े आराम से 45 से 55 दिन तक चल जाता है। अगर गर्मी का सीजन है तो 5-6 दिन ऊपर नीचे हो सकता है। और गाइज चूंकि ये एक जेल बेस्ड AIR FRESHNER है तो इसकी जो परफॉर्मेंस है वो आपको हमेशा एक लिक्विड वाले और टैबलेट वाले जो PERFUME होते हैं उनसे बेटर देखने को मिलेगी। इस AIR FRESHNER का जो जेल है वो रब एंड स्निफ टाइप का जेल है। इसका मतलब है कि जो जेल है अगर आप उसको रब करते हैं तो इसकी जो इंटेंसिटी है फ्रेग्रेंस की वो थोड़ी बढ़ जाती है, और अगर आपको इसकी जो फ्रेग्रेंस की इंटेंसिटी है वो कम लगती है तो आप सिंपली इसको रब करके इसकी इंटेंसिटी को भी बढ़ा सकते हैं। अगला पॉजिटिव पॉइंट है इसका ऑन एंड ऑफ मैकेनिज्म। इस Godrej aer twist को आप सिंपली ट्विस्ट करके ऑन और ऑफ भी कर सकते हैं। ऑन एंड ऑफ फंक्शनैलिटी के साथ आने वाले PERFUME हमेशा ही एक बेटर चॉइस होते हैं। और अगर आप कुछ दिनों के लिए कार यूज नहीं कर रहे हैं तो आप सिंपली इसको ऑफ करके रख सकते हैं, जिससे इसकी जो लॉन्जेटिविटी है वो एक्सटेंड हो जाती है। इस AIR FRESHNER का एक और पॉजिटिव पॉइंट है इसके लुक्स। ये देखने में काफी बढ़िया लगता है और आपके डैशबोर्ड पर एक क्यूट सी डैशबोर्ड एसेसरी का काम करता है। अब बात कर लेते हैं इस AIR FRESHNER के नेगेटिव पॉइंट्स की। तो जो पहला नेगेटिव पॉइंट है वो है इसकी अनस्टेबल प्राइस। इसकी जो एक्चुअल प्राइस है वो लगभग तीन सौ रुपए के आसपास है, लेकिन ये कभी साढ़े तीन सौ रुपए का मिलता है या कभी तीन सौ अस्सी रुपए का भी। इसका जो दूसरा नेगेटिव पॉइंट है वो है इसका on and off function. Off करने के बाद भी इसका जो फ्रेग्रेंस है वो पूरी तरीके से लॉक नहीं होता है और थोड़ी-थोड़ी फ्रेग्रेंस रिलीज होती रहती है। ऐसे में अगर आप एक ऐसे यूजर हैं जो अपनी कार को बहुत ही रेयरली ड्राइव करते हैं तो अगर आप इसको ऑफ भी करके रखते हैं तो भी इसका जो फ्रेग्रेंस है वो रिलीज होता रहेगा और ये कंज्यूम होता रहेगा। तो ओवरऑल मुझे ये AIR FRESHNER काफी पसंद आया है और मैं सभी लोगों को इसको रिकमेंड कर सकता हूँ।
तो इसके बाद जो अगला AIR FRESHNER है ये है Involve AIR FRESHNER और जो फ्रेग्रेंस है यहाँ पर वो है मस्क।
जल्दी से बॉक्स ओपन करके देखते हैं कि किस तरीके का AIR FRESHNER हमें इसके अंदर देखने को मिलता है। तो बॉक्स को ओपन करने के बाद निकला है इसमें से एक बहुत ही ऑर्डिनरी सा PERFUME कंटेनर और साथ में एक डबल साइडेड टेप जिसका यूज कर सकते हैं आप इस PERFUME को डैशबोर्ड पर प्लेस करने के लिए। अब इसके ऊपर लगी हुई लिड को भी ओपन करके देख लेते हैं कि इसमें फ्रेग्रेंस क्रिएट करने के लिए क्या यूज किया जा रहा है। तो इस AIR FRESHNER में भी हमें उसी तरीके के ब्लॉक्स देखने को मिलते हैं जो कि हमें पोटली वाले AIR FRESHNER में देखने को मिले थे। अब बात कर लेते हैं इस AIR FRESHNER के पॉजिटिव पॉइंट्स की। तो जो एक ही पॉजिटिव पॉइंट मुझे नजर आया है वो है इसकी फ्रेग्रेंस। फ्रेग्रेंस काफ़ी अच्छी है इसकी। अमेज़न पर इसकी काफ़ी अच्छी रेटिंग होने के बाद भी मुझे कई सारे नेगेटिव पॉइंट्स इसमें फील हुए हैं। शुरू करते हैं इसके साथ आए हुए PERFUME ब्लॉक्स से।
एक पैक्ड पाउच में आने की जगह जो तीनों ही PERFUME ब्लॉक हैं वो ओपन कंटेनर में आए हैं। अगर ये PERFUME ब्लॉक्स एक पैक्ड पाउच में आए होते तो एक PERFUME ब्लॉक के कंज्यूम हो जाने के बाद आप दूसरे PERFUME ब्लॉक को एज आर रिफिल यूज कर सकते थे, लेकिन ओपन पैकेजिंग होने की वजह से तीनों PERFUME ब्लॉक्स को कंज्यूम होने में उतना ही टाइम लगेगा जितना कि एक PERFUME ब्लॉक को कंज्यूम होने में लगता है। इसका दूसरा नेगेटिव जो है वो है इसकी कंट्रोल ग्रिल। आप देखते हैं यहाँ पर एक ग्रिल दी हुई जिसको स्लाइड करने पर इसकी जो फ्लैप्स हैं वो बंद हो जाते हैं, लेकिन ये जो फ्लैप्स हैं वो पार्शियली ही बंद होते हैं और आप देख सकते हैं ऊपर नीचे की तरफ से ये खुले हुए हैं, जिससे ना तो इसकी फ्रेग्रेंस कंट्रोल होने वाली है ना ही इसका जो PERFUME है उसको कंज्यूम होने से रोका जा सकता है। इस AIR FRESHENER के लुक्स में भी कोई भी खास बात नहीं है और मुझे लगता है कि ज्यादातर लोग इसे डैशबोर्ड पर रखने की बजाय अपने कप होल्डर में छुपा कर रखना ज्यादा पसंद करेंगे। तो ओवरऑल मुझे ये car air freshener कुछ खास पसंद नहीं आया है और मैं ये केवल उन्हीं लोगों को रिकमेंड कर सकता हूँ जो एक नई तरीके की फ्रेग्रेंस ट्राई करना चाहते हैं। बाकी सभी लोग इसको स्किप कर सकते हैं और किसी और दूसरे ऑप्शन की तरफ देख सकते हैं। तो गाइज यहाँ पर अब मेरे पास हैं दो अलग अलग car air freshener. Left hand side में है my shaldan और जो राइट हैंड साइड में है वो है एरोन जेल। ये दोनों ही एयर फ्रेशनर्स ना सिर्फ दिखने में आइडेंटिकल हैं बल्कि इनकी प्राइस, वर्किंग और फ्रेग्रेंस भी ऑलमोस्ट सिमिलर ही है। दोनों ही AIR FRESHENER एक टिन कैन कंटेनर में आते हैं और इन दोनों में ही आपको लगभग एक जैसा दिखने वाला रब एंड स्निफ टाइप का जेल बेस्ड PERFUME देखने को मिलता है। इन दोनों ही एयर फ्रेशनर्स की ऑनलाइन रेटिंग भी काफी बढ़िया है, लेकिन इनमें क्या डिफरेंस है वो मैं आपको आगे बताने वाला हूं। लेकिन उसके पहले मैं इन दोनों के पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट्स आपको बता देता हूं। पहला जो पॉजिटिव पॉइंट है वो है इनका gel based perfume. Gel based perfume बाकी तरीके के AIR FRESHENER से ज्यादा बेटर परफॉर्मेंस आपको प्रोवाइड करते हैं। दूसरा पॉजिटिव पॉइंट है इनकी लॉन्जेविटी। जेल बेस्ड PERFUME के कारण ही इनकी जो लाइफ है वो बाकी तरीके के AIR FRESHENER से आप एक से डेढ़ हफ्ते तक ज्यादा एक्सपेक्ट कर सकते हैं। जो तीसरा पॉइंट है वो पॉजिटिव है या नेगेटिव ये आपको डिसाइड करना है। जो इनकी फ्रेग्रेंस है वो एक स्ट्रॉन्ग सिट्रस फ्रेग्रेंस है। जब आप इन दोनों एयर फ्रेशनर्स में किसी एक को अपनी कार में यूज करेंगे तो आपको पूरे टाइम ही सिट्रस फ्रूट्स की एक स्ट्रॉन्ग स्मेल ही आने वाली है। नेगेटिव पॉइंट्स की अगर मैं बात करूं तो पहला नेगेटिव पॉइंट है इनके लुक्स। ये दोनों ही काफी बुरे लगते हैं और आप किसी भी हालत में इन दोनों परफ्यूम्स को अपने कार के डैशबोर्ड पर रखना पसंद नहीं करेंगे। my shaldan और एरोन AIR FRESHENER का जो दूसरा नेगेटिव पॉइंट है वो है इनकी फ्रेग्रेंस कंट्रोल ग्रिल। इनकी जो फ्रेग्रेंस कंट्रोल ग्रिल है उससे फ्रेग्रेंस ना तो ब्लॉक होती है ना ही कंट्रोल हो पाती है। इन दोनों ही एयर फ्रेशनर्स में काफी सारी सिमिलरिटीज होने के बावजूद इनमें एक छोटा सा जो डिफरेंस है वो ये है कि जो my shaldan air freshener है इसकी जो फ्रेग्रेंस है वो फ्रेश सिट्रस फ्रूट्स की है और जो एरोन जेल AIR FRESHENER है उसकी जो फ्रेग्रेंस है वो पके हुए या राइप सिट्रस फ्रूट्स की स्मेल आपको मिलेगी। तो अगर AIR FRESHENER या car perfume के लुक्स आपके लिए मैटर नहीं करते हैं और आपको केवल स्ट्रॉन्ग सिट्रसी फ्रेग्रेंस जो है वो पसंद है तो केवल तभी आपको इनमें से किसी एक को अपने लिए कंसीडर करना चाहिए। तो हमारा जो अगला car air freshener है वो है एयर प्रो की तरफ से आने वाला Mic Man car air freshener. ये AIR FRESHENER भी काफी पॉपुलर है। आप में से हो सकता है कई सारे लोगों ने इसे यूज भी किया हो और अगर यूज नहीं किया है तो इसे एक बार ट्राई करने का तो जरूर सोचा होगा। इस Mic Man air freshener की जो पैकेजिंग है वो मुझे काफी इंप्रेसिव लगी। इस AIR FRESHENER के पैकेज में AIR FRESHENER के अलावा कुछ और एसेसरीज भी आई हैं, जैसे कि ये PERFUME रिफिल, एक डबल साइडेड टेप, एक प्लास्टिक टूल और एक यूजर गाइड, जो कि मैंने एक AIR FRESHNER के साथ बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं किया था। तो पूरे पैकेज में वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स, छह चीजें निकली हैं, जिनमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो है हमारा ये Mic Man AIR FRESHNER. इस AIR FRESHNER के नीचे के बेस में एक स्प्रिंग लगा रहता है, जिससे जब आप इसको अपनी कार के डैशबोर्ड पर प्लेस करके कार को ड्राइव करते हैं तो इसका जो हेड है वो शेक करता है। तो ये रहा इस AIR FRESHNER का PERFUME पाउच। इसको ओपन करके देखते हैं कि इसमें फ्रेग्रेंस क्रिएट करने के लिए किस तरीके का PERFUME यूज हो रहा है। तो एक प्लास्टिक बॉल निकली है और इसको ओपन करने के बाद जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर हमें उसी तरीके के जो फ्रेग्रेंस ब्लॉक हैं वो देखने को मिलते हैं, जैसे कि हमने मस्क और पोटली वाले AIR FRESHNER में देखे थे। तो अब बात कर लेते हैं इस Mic Man AIR FRESHNER के पॉजिटिव पॉइंट्स की। तो जो पहला पॉजिटिव पॉइंट है वो है ऑब्वियसली इसके लुक्स। ये AIR FRESHNER बाकी के सभी एयर फ्रेशनर्स के कंपैरिजन में देखने में काफी यूनिक और इंटरेस्टिंग लगता है। इसका शेकिंग हेड होने के कारण ये AIR FRESHNER के साथ साथ एक बढ़िया डैशबोर्ड एसेसरी का भी काम करता है। वैसे डैशबोर्ड एसेसरीज पर एक काफी इंटरेस्टिंग वीडियो चैनल पर भी जल्दी ही आने वाला है, जिसको अगर आप देखने में इंटरेस्टेड हो तो चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लेना। इस AIR FRESHNER का तीसरा पॉजिटिव पॉइंट है इसका रिफिल PERFUME, जो इसके साथ ही फ्री आता है। अब बात कर लेते हैं इसके नेगेटिव पॉइंट्स की। तो पहला नेगेटिव पॉइंट है इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है और ये टूट सकता है। दूसरा नेगेटिव पॉइंट है इसकी जो फ्रेग्रेंस है वो अच्छी है लेकिन बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है और हो सकता है आपको ये काफ़ी वीक भी लगे। रिफिल के साथ आने के बाद भी इसकी जो लॉन्जेविटी है वो बहुत ज़्यादा नहीं है और ये अराउंड थर्टी टू थर्टी फाइव डेज तक ही लास्ट करता है। इसका जो लास्ट नेगेटिव पॉइंट है वो है इसकी प्राइस, जो कि अलग-अलग कलर के लिए अलग-अलग आपको पे करनी पड़ती है। तो ये थोड़े से नेगेटिव पॉइंट्स होने के बाद भी अगर मुझसे पूछा जाए तो मुझे ये Mic Man PERFUME काफी पसंद आया है और अगर आप इसको खरीदने की सोच रहे हैं तो जरूर से मैं आपको बोलना चाहूंगा आप इसको कंसीडर कर सकते हैं। और आप चाहें तो इसे कार में AIR FRESHNER से ज्यादा एक डैशबोर्ड एसेसरी के तौर पर रख सकते हैं। तो हमारी लिस्ट का लास्ट AIR FRESHNER है इस तरीके के क्राउन वाला AIR FRESHNER, जिसको आपने मेरी कई सारे वीडियोस में देखा होगा। आप में से बहुत सारे लोगों ने मुझसे इसके बारे में पूछा था, तो इसके बारे में मैं केवल आपको एक ही बात बताना चाहता हूँ कि मैंने इसको अपनी कार में केवल इसके लुक्स के कारण रखा हुआ है। एक्चुअली मैं ये पहले गोल्डन कलर में आया था, जिसको मैंने बाद में स्प्रे पेंट से ब्लैक पेंट कर दिया था। मैं इसको खरीदने के लिए लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देने की कोशिश करूंगा और बाकी PERFUME जो भी मैंने आपको इस वीडियो में दिखाए हैं उनको भी अगर आप खरीदना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा।